दोस्तों आप देख रहे हैं Decode Indian और आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Multistate Cooperative Societies के बारे में अब देखे यहाँ पे इस टॉपिक के बारे हम इसलिए डिसकस करने वाले हैं क्यूंकि राज्य सभा से Multistate Cooperative Societies Amendment Bill 2023 को पास कर दिया गया है आप यहाँ पे देख सकते हैं Economic Times का आर्टिकल है यह राज्य सभा से Multistate Cooperative Societies Amendment Bill 2023 तो चलिए डिसकस करते हैं कि exactly इस बिल के अंतरगत है क्या-क्या और यह Multistate Cooperative Societies क्या होती है कैसे काम करती है, cooperative societies क्या है तो इन सब को हम यहाँ पे डिसकस करने वाले हैं सबसे पहले तो देखें यहाँ पे जो हमारे देश में Minister of State Cooperation है BL वर्मा जी उनके तो आड़ा Multistate Cooperative Societies Amendment Bill 2023 को राज्य सभा में पेस किया गया था और फिर उसको यहाँ से पास किया गया और 25 जुलाई 2023 को ही लोक सभा से यह जो बिल है वो अप्रूब हो चुका था ठीक है अब यहाँ पे देखें इस बिल का ओदेश क्या है तो इस बिल का यहाँ पे क्या ओदेश है कि हमारे देश के अंदर जो Cooperation societies है उसको रेगुलर बेसिस पे करना है इसके अलावा यहां पे बहुत जगह पे देखा गया है कि जो cooperative societies में election होता है election की जब हम बात करते हैं तो इसका मतलब क्या होता है कि cooperative societies के जो board है उसके अंदर जो member की नियुकती होती है तो उसमें देखा जाता है कि related person को appoint कर दिया जाता है तो यह जो पूरा bill है इन सब चीजों को prohibit करता है चलिए शुरू करते हैं कि bill में क्या-क्या है लेकिन उससे पहले थोड़ा सा हम बात कर लेते हैं cooperative societies क्या होता है देखे आपको पता होगा कि अलग-अलग type के business organization होते हैं ठीक है यहां पर यह एक ऐसे तरह का business organization होता है जो कि मेली हमारी society का जो weaker section होता है उसके दोरा form किया जाता है ताकि जो economically stronger section है वो इनके उपर सोसन ना कर सके और यहां पर देखे और यहां पर cooperative societies में जो member होते हैं जिसके दोरा इसको form किया जाता है तो वो यहां पर अपनी इच्छा से यहां पर जूरते हैं और जो भी decisions वगेरा लिया जाता है जो भी policy वगेरा बनाया जाता है तो उसमें यह भी participate करते हैं equally participate करते हैं और इस पूरे organization को control किया जाता है cooperative societies में जो member होते हैं उनके दोरा ही अब देखे कोई भी cooperative societies लीगल इंटिरी तभी मानी जाएगी जब वो रजिस्टर है cooperative societies act 19-12 के अंतरगत और यहां पर होता क्या है कि cooperative society में जो members होते हैं वो अपने वो यहां पर जो capital है उनसे ही raise किया जाता है ठीक है यह यहां पर कहा जा रहा है और देखे जो cooperative societies हैं आपको हर sector में almost मिल जाएगा मतलब हर sector में तो नहीं लेकिन बहुत सारे sector में आपको यहां पर मिल जाएंगे जैसे कि retail हो गया banking, housing, marketing, agriculture, manufacturing तो इन सब sector में आपको cooperative societies काम करते वे दिख जाएंगे अब हमारे constitution के हिसाब से यह जो cooperative society है यह जिस भी state based होंगे तो उस state के द्वारा जो है इसको regulate किया जाएगा इसके इन corporation को उसके बाद इसको regulate किया जाएगा और इसका जो winding up का process होगा यह सारा state के द्वारा regulate किया जाएगा और अगर हम यहाँ पर बात करें कि कुछ famous cooperative society हमारे देश में कौन-कौन से है तो देखिए अमूल के बारे में आपने जाना होगा तो अमूल क्या है अमूल भी एक cooperative society ही है इसके बाद यहाँ पर लिजजत पापर हो गया फिर से क्रिब को उसके बाद इंडियन फार्मर्स फ जुलाई 2021 से पहले क्या था कि जो भी cooperative society था उसके लिए अलग से कोई ministry नहीं थी लेकिन यहाँ पर जुलाई 2021 में इसके लिए अलग से ministry को फॉर्म किया गया जिसका नाम क्या रखा गया ministry of cooperation इसका नाम रखा गया तो यह ministry के दौरा जो भी cooperative movement होता है हमारे देश के अंदर त cooperative societies क्या होता है तो देखे अंतरगत सारी फंक्शनिंग यह जो एक्ट है 2002 का उससे गवन किया जाता है अब देखे अभी हमारे देश में 1500 से जादा मल्टी स्टेट को ऑपरेटिव ससाइटीज हैं और यह यहां पे इसमें से जादा तर जो है वह क्रेडिट बेस्ट नेचर के हैं मतलब कि जादा तर जो को ऑपरेटिव ससाइटीज हैं वो लोन वगयरा देने का काम करते हैं इसके बाद अगर हम बात करते हैं तो यह तो बात हो गई को ऑपरेटिव ससाइटीज और यहां पे जो मल्टी स्टेट को ऑपरेटिव ससाइटीज होता है उसके बारे में अब हम आते हैं इस बिल के को उसको यह अमेंड करता है और यहां पर कौन-कौन सी बाते कहीं गई है तो सबसे पहले सकते इसमें प्रोसेस होता है इसमें अभी कैसा होता है कि अभी यहां पर जो बोर्ड का फ्रेस सब्षाय करते हैं इसके दौरा पे cooperative election authority को establish करेगी और यही जो authority रहेगी यह यहाँ पे जो board का election होगा उसको conduct कराएगी उसको supervise कराएगी और यहाँ पे देखे क्या कहा गया है कि यह जो authority रहेगी इसमें कौन-कौन रहेगा तो एक chairperson हो गया एक यहाँ पे और यहाँ पे तीन members होंगे जिनको कि अपॉइंट किया जाएगा केंद सरकार के दोरा और केंद सरकार यहाँ पे selection committee होगी उसके recommendation पे इस authority के अंदर यहाँ पे अपॉइंट करेंगी इसको अब देखे इसके बाद इस में क्या कहा गया है तो यह जो बिल है वह यहाँ पे परमीट करता है कि अगर कुछ state cooperative societies अलग अलग State cooperative societies है तो यह यहाँ पे जो multi-state cooperative society पहले से काम कर रहा है तो उसमें यह मर्ज हो सकते हैं लेकिन यहाँ पे क्या है कि अलग अलग state में वह को कि वह जो cooperative society है उसको general meeting में जो two-third members होंगे उनका approval लेना पड़ेगा यह यहां पर कहा जा रहा है और resolution पास करना पड़ेगा इसके बाद देखे यह जो बिल है यह बात करता है cooperative rehabilitation reconstruction and development fund को establish करने की अब यह जो fund है इसको इसलिए establish किया जाएगा ताकि जो multi-state cooperative societies हैं जो की काफी जादा कमजोर हो गया है तो उसके revival के लिए इस fund को यहां पर establish किया जाएगा और यहां पर यह जो fund है इसके अंतर पैसा कहां से आएगा तो वैसे multi-state cooperative societies जिनका पिछले तीन साल में profit उन्होंने अर्ण किया है तो यहां पर उनके द्वारा यह जो fund है इसमें financing की जाएगी वह यहां पर क्या करेंगे इस fund के अंदर पैसा देंगे अब वह कितना deposit करेंगे तो इसको ध्यान से समझे यहां पर कहा गया है कि वन करो पार एक या फिर एक से जाता cooperative ombudsman को यहां पर अपॉइंट करेंगी टेरिटोरियल जुरिश्डिक्शन के हिसाब से अब यह ombudsman जो है जिसको कि हिंदी में लोकपाल कहा जाता है तो यह क्या करेंगे यह यहां पर जो multi-state cooperative society होगा उसका जो बोड होगा उसमें एक एक सी डिजर्व होगा schedule कास्ट के लिए schedule tribes के लिए और महिलाओं के लिए इसके बाद यहां पर क्या कहा जा रहा है इसके बाद यहां पर कहा जा रहे बढ़ा हुआ मोनेटरी पैनल्टी जो है वह इंपोस करने का बात यहां पर किया गया है अगर वह कोई नियम का पालन नहीं करते हैं तो और इन सब के अलावा एक चे जहां पर यह कहा गया है कि जो भी इनके दोरा फाइलिंग की जाती है अप्लिकेशन डॉक्यूमेंट रिट